पॉलिटिक्स में एक चीज याद रखना, सिक्का उछले या ना उछले, पर जरूर उछलता है। जो गुंडों से लड़ता है वो खुद गुंडा बन जाता है।
मेरी वफादारी बाबा के साथ नहीं, आपके साथ।
जब आपके सारे पत्ते सही पड़ रहे हैं तो डरना किस बात का? डराने वाली कोई बात तो की नहीं।
ले आया तेरा बाप।
हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम बताने वाले हैं बॉलीवुड की एक ऐसी ब्लॉकबस्टर मूवी के बारे में जिस मूवी का नाम है बाप। हाँ दोस्तों, बॉलीवुड वाले ऐसी ही बाप लेवल की मूवी बना रहे हैं जिसे देखकर आप लोग चौंक जाओगे। दोस्तों यह movie K G F, triple R, Baahubali war इन सभी फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ देगी। जिस मूवी का लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे अब फाइनली उसका अनाउंसमेंट हो गया है। लेकिन जब से बाप मूवी का अनाउंसमेंट हुआ है, जब से सभी प्रोड्यूसर डर के मारे अपनी अपनी फिल्म की रिलीज डेट को आगे बढ़ाते जा रहे हैं। यह मूवी अपने संजू बाबा और सन्नी देओल की मच अवेटेड मूवी होने वाली है जो बहुत ही जल्द थिएटर में रिलीज होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इस मूवी की कंप्लीट अपडेट शेयर करूंगा, जैसे इसकी कंप्लीट स्टार कोस्ट क्या होने वाली है और यह थिएटर में कब रिलीज होगी। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। दोस्तों बॉलीवुड वाले पहले बहुत ही मल्टी स्टार मूवी बनाते थे, लेकिन अब काफ़ी समय से कोई मल्टी स्टार मूवी नहीं बनी, क्योंकि मल्टी स्टार मूवी का बजट बहुत ज़्यादा होता है जिससे प्रोड्यूसर्स ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करने से डरते हैं। लेकिन इस साल एक मल्टी स्टार मूवी का अनाउंसमेंट हुआ है। इसमें अस्सी और नब्बे के सारे हीरो एक ही मूवी में नजर आएंगे जिस मूवी का नाम बाप है। इस मूवी में संजय दत्त, सन्नी देओल, मिथुन चक्रवर्ती और जैकी श्रॉफ ये सारे एक्टर लीड में रहेंगे और इस मूवी इनका नाम वह है जो इनकी लाइफ की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी में था। इस मूवी में सनी देओल का नाम अर्जुन होगा जो इनकी बेस्ट मूवी अर्जुन पंडित में था, और जैकी श्रॉफ का नाम भी इसमें जय किशन होगा जो उनकी लाइफ की सबसे हिट मूवी में था, और मिथुन चक्रवर्ती का नाम इसमें एड़ा भगत होगा। तो दोस्तों अब आप लोग अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि इस मूवी में कितना तकड़ा और जबरदस्त एक्शन होने वाला है। ये सारे सुपरस्टार अपने जमाने के जाने माने हीरोज में से एक थे, पर कुछ तो इनमें से आज भी मूवी में एक्शन करते हुए नजर आते हैं, जैसे सनी देओल की गदर टू मूवी और संजय दत्त की लियो मूवी जो अक्टूबर में आई थी जिसमें इन्होंने विलेन का रोल किया था। दोस्तों इस मूवी के डायरेक्टर विवेक चौहान है और इसके प्रोड्यूसर अहमद खान है। दोस्तों यह मूवी दो हज़ार तेईस में ही रिलीज होने वाली थी, लेकिन इस मूवी की एडिटिंग थोड़ी बाकी रह जाने की वजह से यह अब दो हज़ार चौबीस में थिएटर में रिलीज होगी। अभी इस मूवी की कोई फिक्स डेट अनाउंस नहीं हुई है, लेकिन दोस्तों जैसे ही इसकी रिलीज डेट फिक्स होगी आप लोगों को बता दिया जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आगे भी हम आपको ऐसे ही बेहतरीन मूवी के बारे में बता सकें।